अस्सलामुअलैकुम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं cubital fossa. What is cubital fossa? Cubital fossa is a triangular triangular hollow space जो कि फ्रंट ऑफ फ्रंट ऑफ किसके? एल्बो जॉइंट के। जॉइंट के मौजूद है और इसके तीन बॉर्डर्स हैं। सबसे पहले आप देख रहे हैं ये सुपीरियर बॉर्डर जो कि एक इमेजिनरी बॉर्डर है दो कॉन्डाइल्स के दरमियान ह्यूमरस के, और उसके बाद एक मीडियल बाउंड्री है और एक लेटरल बाउंड्री। लेटरल बाउंड्री है, लेटरल बाउंड्री है और ब्रेकियल रेडियस से बना है, ब्रेकियल रेडियस के मीडियल बॉर्डर से उसका बाउंड्री बना हुआ है, और जो मीडियल बाउंड्री है वो lateral boundary of the pointer teres से बना हुआ है। ये आप देखते हैं ये उसका बेस बन गया और ये हो गया उसका एपेक्स, ठीक है। और ये बन गया आपका cubital fossa जो कि ट्रायंगुलर स्पेस है। इसका जो रूफ बना हुआ है वो बना हुआ है skin, superficial fascia, superficial fascia और cutaneous nerve, lateral cutaneous nerve, lateral cutaneous nerve और क्यूबाइटल वेन जो कि या क्यूबाइटल वेन, और इसका जो फ्लोर बना हुआ है ये आपका रूफ हो गया, और इसका जो फ्लोर बना हुआ है वो दो चीज़ों से बना हुआ है, एक तो ब्रेकियालिस है कियालिस और दूसरा सुपिनेटर से, ठीक है। अब इसके कंटेंट की तरफ आते हैं। इसके अंदर कंटेंट क्या क्या है, तो कंटेंट इसके हैं मीडियन नर्व, मीडियन नर्व और उसके बाद है ब्रेकियल आर्टरी, ब्रेकियल आर्टरी के बाद बाइसेप, बाइसेप ब्रेकाई, ब्रेकाई के टेंडन्स, और आखिरी में हमारे पास है रेडियल नर्व, रेडियल नर्व, रेडियल आप इसको एक निमोनिक के ज़रिए भी याद कर सकते हैं, जैसे कि M B V R. M stand होता है मीडियन नर्व के लिए, बी होता है ब्रेकियल आर्टरी के लिए और बी होता है बाइसेप ब्रेकाई टेंडन के लिए और रेडियल नर्व के लिए। आप इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं। और इसका एक क्लिनिकल इसलिए यूज़ होता है ये cubital fossa क्लिनिकल इसका ये है कि भाई क्लिनिकल इसका ये है कि भाई ये होता है यूज़, ये होता है इंट्रावेनस इंजेक्शन के लिए, जो कि क्यूबाइटल when जो आपको मैंने बताया था रूफ में मौजूद है, उसके अंदर हम इसको लगाते हैं cubital when में। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। खुदा हाफ़िज़।